वल्लभ श्री हरिवंश, मैं हूं आपके साथ प्रियंका तिवारी और इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं गुरुवार व्रत के बारे में। किन लोगों को कितने व्रत कब से शुरू करने चाहिए, उद्यापन कब करना चाहिए, मासिक धर्म में किए गए व्रतों को गिनती में लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए, साथ ही साथ व्रत को प्रभावशाली और भी ज़्यादा मजबूत बनाने के लिए क्या उपाय हमें करने चाहिए, क्योंकि कई साल से कई लोग व्रत कर रहे हैं लेकिन मनोकामनाएँ पूरी नहीं हो रही हैं, तो ऐसे में उनसे क्या गलतियाँ हो रही हैं या फिर क्या और चीज़ें वो ऐड कर सकते हैं व्रत में, वो चीज़ें हम बात करेंगे जिससे व्रत जल्दी सफल होगा, प्रभावशाली रहेगा। तो व्रत की सफलता के लिए वीडियो में दी गई छोटी से छोटी जानकारी को ध्यान से ज़रूर सुनिएगा, क्योंकि बाद में लोग कह देते हैं कि कोई फ़ायदा नहीं होता व्रत वगैरह करने से। तो देखिए, भूखे रहने का नाम व्रत नहीं है, क्योंकि जाने अनजाने गरीब लोग या फिर जानवर भी भूखे रह लेते हैं। तो जब हम कुछ नियमों को मानते हैं तभी जो है व्रत पूरा होता है। सबसे पहले बात कर लेते हैं किन लोगों को करना चाहिए। तो किसी भी मनोकामना की पूर्ति के लिए, क्योंकि जो हमारा संकल्प रहता है ना, क्योंकि संकल्प होता ही यही है, इसीलिए लिया जाता है कि हम इस चीज़ को जैसे भगवान से बता रहे हैं कि इस मनोकामना के लिए हम इतने इतने ये व्रत करेंगे, ऐसे ऐसे पूजा करेंगे। तो चाहे जो भी आपकी मनोकामना हो, वैसे ये जो व्रत होता है विशेष तौर पर भगवान विष्णु को प्रसन्न करने वाला, माता लक्ष्मी की कृपा देने वाला होता है, साथ ही साथ बृहस्पति ग्रह को मजबूत करने का सशक्त माध्यम है। बृहस्पति ग्रह एक महिला के जीवन में पति, पुत्र और धन धान्य सुख का कारक होता है। तो अगर संतान नहीं है या फिर शादी नहीं हो रही है तो ज़रूर करना चाहिए, पति का प्रेम नहीं मिल रहा है तो ज़रूर करना चाहिए, धन धान की प्राप्ति के लिए करना चाहिए। पुरुष लोग जो है अगर नौकरी नहीं मिल रही है या फिर जो है कर्ज है, बेरोजगारी है, तो इस चीज़ के लिए जो है वो गुरुवार का व्रत ज़रूर करें। या फिर कोई भी अगर आप संकल्प लेते हैं वो निश्चित ही पूरा होता है, क्योंकि संकल्प से कोई भी व्रत का फल आपको मिलता है, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखना है कि अच्छे से आपको संकल्प पहले गुरुवार को बोलना है। अब कब से शुरू करना है, तो खर मासों को छोड़ करके किसी भी माह के शुक्ल पक्ष से आप जो है गुरुवार का व्रत शुरू कर सकते हैं। वैसे बहुत ही शुभ महीने जो होते हैं, जैसे कि माघ का महीना बहुत ही अच्छा है उठाने के लिए। अगर कई साल तक व्रत करना है माघ के महीने का इंतज़ार करिए, और या फिर सावन का महीना, जो भी और शुभ महीने होते हैं तो उस पर आप जो है गुरुवार का व्रत उठा सकते हैं। अब कितने व्रत करना चाहिए, 16 गुरुवार के व्रत करके 17वें गुरुवार जो है आप उद्यापन कर सकते हैं। बाकी जैसे कि कई लोगों को बहुत फ़ायदा होता है तो वो हमेशा रहना चाहते हैं, तो वो ऐसा बोलेंगे संकल्प में कि हम यथासंभव व्रत करेंगे, ठीक है। यथासंभव में क्या हो जाता है, जैसा संभव हो सकेगा, तो 16 हो या 20 हो, इसमें ये हो जाता है कि हम इतने मतलब जितना संभव हो सकेगा, जैसी परिस्थिति रहेगी वैसे मैं व्रत करूँगी। आप सोलह सोलह गुरुवार जितनी इच्छा हो कर सकते हैं, लेकिन हर बार जो है 16 होने के बाद सत्रहवें में उद्यापन ज़रूर करना होगा। और अगर आप कई वर्षों तक तो यथासंभव बोल करके करेंगे तो जितने साल आपने करना है उतना करके फिर शुभ मुहूर्त पंडित जी से ही दिखवा कर, कोई भी व्रत हमारा जो है किसी भी अनुष्ठान यज्ञ से कम नहीं होता है, पूरा हम नियम निभाते हैं। फिर अंत में जो है हवन इत्यादि किया जाता है, ब्राह्मण भोजन दान दक्षिणा का महत्व होता है, तो आचार्य को बुलाकर मंत्रोच्चार विधि से ही उद्यापन करवाना चाहिए।
और अगर बहुत ही छोटी संख्या जैसे कि सोलह ही गुरुवार है तो आप अपने से भी करना चाहते हैं तो उसके लिए भी मैंने वीडियो दिया हुआ है। बस थोड़ा सा संकल्प ही अलग होता है, बोलना होता है उद्यापन में कि मैंने जो ये व्रत किए हैं इसी की पूर्णता के लिए उद्यापन करने का संकल्प लेती हूँ या फिर लेता हूँ, ऐसा बोल करके ऐसे संकल्प रखा जाता है। इसके व्रत सुबह सुबह आपको कैसे शुरू करना है, अगर संभव हो सके तो बुधवार की रात्रि में जब आप भोजन कर लेते हैं तो आप ब्रश जरूर कर लें। मुंह पहले से ही आप बुधवार की रात्रि को ही साफ कर लें, क्योंकि सुबह अगले दिन जब आप उठते हैं तो मुंह में जो है अनाज का दाना नहीं रहेगा, ये ज़रूरी होता है। साथ ही साथ जैसे कि मैंने इंटरनेट में खोजबीन के अनुसार जाना है कि बिना हड्डी के टूथपेस्ट नहीं बनाया जाता है या फिर नहीं बनाया जा सकता है, तो आप जो है एक पाप करने से भी बच जाएंगे, ठीक है ना। यानी सुबह सुबह आप केवल कुल्ले करके मुंह साफ कर लें और रात्रि में जो है अगर आपको टूथपेस्ट प्रयोग करना है तो वो आपकी इच्छा है, तो इस तरह से आप कर सकते हैं। वैसे वैसे ग्रंथों में जो है किसी भी शुद्ध पेड़ की पत्तियों वगैरह से मुख साफ करने की बात कही जाती है या फिर जो है बारह कुल्ले करके मुख शुद्धि करने की बात कही गई है। अब रही बात कि क्या कैसे नियम करना है, तो देखिए बाल नहीं धोए जाते हैं व्रत में, पुरुष जो है वो दाढ़ी मूछ नहीं बनाएंगे, बाल काटे नहीं जाते, नाखून नहीं काटे जाते हैं। पीले वस्त्रों को पहन करके पूजा करें, पूरे दिन जो है आप पीले वस्त्र पहने रहें। महिलाएं जो है पीली चूड़ियां भी धारण कर सकती हैं, कुंवारी कन्याएं हैं तो वो जो है पीला मौली धागा हमेशा बांधे रह सकती हैं, इससे बृहस्पति ग्रह मजबूत होता है। क्या क्या करने होते हैं, देखिए गुरुवार के व्रत में ये खास नियम होता है कि बाल नहीं धोए जाते हैं, घर में पोछा नहीं लगाया जाता है और कपड़े नहीं धुले जाते हैं। लेकिन इस बात को लेकर के मन में डर मत पालिएगा, ये तीनों चीज़ें जब इकट्ठा तीन गुरुवार तक होती हैं तब कोई नुकसान होता है। अगर इनमें से कोई एक चीज़ हो जाती है तो इसमें कोई शंका वाली मतलब कोई डर वाली बात नहीं है, डरिएगा नहीं। दूसरी चीज़ है किसी को ज़रूरी है बाल धोना तो वो हल्दी थोड़ा सा डाल करके केवल बालों को गीला करके स्नान करेंगी, शैम्पू का उपयोग नहीं करेंगे। तीसरी बात जो पोछा लगाने के संबंध में भ्रांति फैली हुई है तो इस बात का ध्यान रखिएगा। ग्रंथों में क्या बात लिखी गई है कि गोबर से जो है पूरे घर को लीपना नहीं होता है, ये चीज़ वर्जित होती है गोबर से लीपना। तो जब शहरों की बात आ गई है तो नमक डाल के, डिटॉल डाल के, ये सब करके हमको पोछा नहीं लगाना, यानी कि बहुत ज़्यादा सफाई वर्जित होती है, जाले नहीं साफ करने हैं। लेकिन ये बात भी है कि किसी भी देवी देवता को गंदगी पसंद नहीं होती कि आप गुरुवार के दिन पूरे हॉल में कचरा मचा के रखें, रसोई नहीं साफ करी, ऐसा नहीं है। जहाँ पे चौकी लगानी है भगवान की या फिर हॉल है जहाँ पे सब लोग ज़्यादा रहते हैं वहाँ पे आप सफाई एक आध बार कर सकते हैं, रसोई साफ करिए, ठीक है ना। और बाकी जिन कमरों में आप ज़्यादातर नहीं जाते हैं उन कमरों में आप जो है गुरुवार के दिन पोछा ना लगाएं। कुल मिला के यहाँ पे समझने की ज़रूरत है, जो चीज़ें हम इकट्ठा करते हैं, जैसे कि बाल अक्सर लोग रोज़ नहीं धोते हैं तो ये इकट्ठा वाला काम हो गया, जैसे धोबी को देने वाला काम हो गया कपड़े देने का, तो वो भी लोग इकट्ठा देते हैं, धोबी को प्रेस करने के लिए इकट्ठा देते हैं। या फिर जो है प्राचीन समय में मतलब हमारे घर में आज भी जैसे गाँव में जो गोबर से लीपा जाता है ना, वो कभी कभी ही पूरा घर लीपा जाता है, रोज़ नहीं लीपा जाता है। तो गोबर से लीपने का काम भी गाँव में जो है वो हफ्ते में एक दो दिन ही किया जाता था पूरा घर। तो कुल मिला के जो इकट्ठा काम हो जाता है ना वो जो है गुरुवार के दिन नहीं करना। उनमें से कई और भी काम होते हैं, जैसे कि बिल देने हैं, पैसे किसी को देना है इकट्ठा, जैसे कि बिजली का बिल हो गया या फिर जो है दूध वाले को पैसा देना है, बच्चे की फीस देना है, तो ये गुरुवार के दिन ना दें, क्योंकि इकट्ठा चीज़ है, घर से निकालना जो है पेमेंट करना, ये गुरुवार के दिन नहीं होना चाहिए। देखिए कपड़े धोने के संबंध में ये है कि अगर संभव हो सके आपसे तो आप गुरुवार के दिन बिना सर्फ डाले, बिना कपड़े धोने का पाउडर डाले, बिना साबुन के ही जो है कपड़े धो लें, ठीक है। और अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, जैसे अंडरगारमेंट्स, अंतः वस्त्र हैं या फिर पति ने ही कोई कपड़े धोने के लिए बोल दिए हैं, तो आप जो है सर्फ से, पाउडर से भी धो सकते हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा कपड़े उस दिन आपको नहीं निकालने हैं। यानी कि बेडशीट आपने निकाल ली या फिर जो है आ, मतलब रसोई के बहुत सारे कपड़े इकट्ठा, जैसे कि जिसमें हम रोटी वगैरह निकालते रखते हैं, या फिर बहुत से और भी कपड़े होते हैं कि आपने पूरे स्कार्फ वगैरह सारी चीज़ इकट्ठा करके और धोने लगे, तो ऐसा वर्जित होता है। ग्रंथों की बात अगर की जाए, वहाँ पे बताया गया है कि धोबी को कपड़े देना जो है वर्जित होता है, तो आप प्रेस करने के लिए भी कपड़े नहीं देंगे और धोबी को भी नहीं देंगे। वहाँ पे ये भी चीज़ बताई गई है कि भट्टी में कपड़े धोना वर्जित होता है। भट्टी में कैसे, प्राचीन समय में क्या होता था कि चूल्हे पे मटका रख के गर्म पानी करके भट्टी में और उसमें कपड़े डाल करके धोए जाते थे ताकि अच्छे से सफाई हो सके कपड़ों की, तो वो चीज़ वर्जित होती है। यानी ज़्यादा गहराई से सफाई वर्जित है। नॉर्मल सफाई के लिए कहीं पे भी वर्जित नहीं है कि आप गंदे कपड़े पहन कर की दिनचर्या किसी की, महिलाओं का काम ही है घर गृहस्थी का जो है काम, उनके लिए पूजा ही है, तो घर की पूजा किसी को मना नहीं करी गई है। लेकिन हाँ, ज़्यादा गहराई से ज़्यादा डीप सफाई अगर आप करते हैं तो ये नुकसान है। तो धोबी को देने से या फिर आप गर्म पानी वगैरह करके एक्स्ट्रा चीज़ आप डालते हैं, वो चीज़ करके आप कपड़े नहीं धोएंगे, नॉर्मल चीज़ें धो सकते हैं। सकती है गहराई से सफाई करने से क्या है कि बृहस्पति ग्रह का प्रभाव कम होता है, इसलिए थोड़ा सा लोग वर्जित बताते हैं, ठीक है। इसका मतलब ये नहीं है कि किसी देवी देवता को गंदगी पसंद है, तो आप बढ़िया से किचन वगैरह साफ करके और भोग बना करके भगवान को भोग लगा करके ही फिर जो है प्रसाद ग्रहण करें। कई लोगों का प्रश्न ये भी होता है कि मांसाहार जो है किसी और अन्य दिन खा सकते हैं या नहीं, तो देखिए पूरी तरह से आपको मांसाहार का त्याग करना होगा। राक्षस लोग भी जब व्रत किया करते थे तो पूरी तरह से जो है छोड़ करके एक पाँव पे खड़े होकर के पूरा नियम निभाते थे, फिर व्रत करते थे। तो इस तरह से ग्रंथों से पता चलता है कि आपको जो है पूरी तरह से मांसाहार छोड़ देना चाहिए और फिर ही व्रत करना चाहिए। और अगर आप व्रत के दौरान भी मांसाहार नॉनवेज खाते हैं तो व्रत की सफलता में फिर शंका है। फिर आप किसी को भी ऐसे कमेंट करके मत प्रश्न करिएगा कि हमारे व्रत सफल नहीं होते हैं, क्योंकि एक बार एक तरफ जो है भगवान की सृष्टि आप समाप्त करें, उनके बच्चों को खा रहे हैं, हर एक जीव चींटी तक भगवान का बच्चा है, एक तरफ उनको आप खा रहे हैं, दूसरी तरफ उनकी पूजा कर रहे हैं। तो ये आप अपने खुद से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आपका कोई बहुत प्यारा इंसान है, उसको कोई रोज़ दो चार थप्पड़ लगाए लेकिन आपकी पूजा करे, तो क्या आप उससे खुश रहेंगे कि हमारी तो पूजा कर रहा है लेकिन हमारे परिवार वालों को मतलब कष्ट दे रहा, मेरे को तो नहीं दे रहा। तो जाए कि व्रत में भोजन क्या करना है, तो देखिए एक समय मीठा भोजन आपको करना चाहिए। कई लोग कहते हैं कि जैसे कि दाल हो गई चने की और आटा हो गया गेहूं का, तो ये दो अनाज हो जाते हैं। तो देखिए जैसा आपका संकल्प रहेगा, अगर आप एक अनाज से करना चाहते हैं तो फिर आप बेसन से बनी चीज़ें ही जो है आप पूरे व्रत में ग्रहण करेंगे। वैसे अगर ग्रंथों की बात की जाए व्रत कथा के अनुसार वहाँ पे भोजन की बात लिखी हुई है, तो भोजन में आप जो है ऐसा नहीं है कि एक अनाज ही लेना है, मतलब क्योंकि देखिए चने की दाल लेंगे और अगर गेहूं का आटा खाते हैं तो दो अनाज तो हो ही जाते हैं, ठीक है। प्रसाद तो हम छोड़ नहीं सकते कि तो भोजन लिखा हुआ है, तो कुल मिला के नमक का त्याग करना है और मीठा भोजन जो है आप ग्रहण कर सकते हैं। जैसे कि हमारे यहाँ जैसे हमारी जेठानी जी लोग करती हैं व्रत, तो वो जो है गेहूँ का आटा भी उपयोग करती है, उसमें थोड़ा सा हल्दी डाल के गेहूँ के आटे में, और फिर जो है रोटियाँ बना करके, पूड़ियाँ या फिर जो है पराठा वगैरह भी आप बना करके ग्रहण कर सकते हैं, ठीक है। दूध के साथ भी खाया जा सकता है या फिर दूध से बनी मिठाइयाँ। और लेकिन हाँ ये है कि चने की दाल का प्रयोग ज़रूर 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 करना है, पीली चीज़ कोई ज़रूर खाना है, ठीक है। साथ ही साथ अगर ज़्यादा शक्तिशाली व्रत जल्दी सफल हो, इसके लिए कोशिश करना चाहिए कि अधिक बार ना खाएं। जैसे कि कई लोग दो चार बार खाते हैं, फल वगैरह लेते रहते हैं, तो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप एक बार चाय पी रहे हैं फिर मतलब मुँह जूठन जो है बार बार नहीं किया जाता है व्रत में, ठीक है। तो एक बार ही अगर किसी को ज़्यादा कमजोरी महसूस हो रही है तो बीच में दोपहर में पानी के साथ कुछ फल वगैरह अगर लेना चाहते हैं तो वो ले सकते हैं। जैसे कि मूँगफली गुड़ की चिक्की ले लिया, कोई लड्डू फलाहार में जो आते हैं वो आपने ले लिया दोपहर में, और फिर जो है रात्रि में भोजन यानी कि अनाज से ही इस व्रत को खोला जाता है, ठीक है। तो मीठा भोजन ही इसमें बताया जाता है ज़्यादातर, तो उस तरह से आपको जो है भोजन ग्रहण करना है। भोजन ग्रहण करने से पहले भी कुछ विशेष नियम होते हैं। जब आप भोजन बना लेते हैं तो थाली में रख करके तीन बार जल फेर करके उसमें और भगवान से प्रार्थना करनी चाहिए कि वो भोजन स्वीकार करें, यानी भगवान को भोग लगा करके ही प्रसाद ग्रहण करना है। देखिए आजकल जैसे कि शहरों में जो है हवन लगाने की व्यवस्था नहीं हो पाती, वैसे तो नियम ये है गांव वगैरह में बिना हवन लगाए अग्नि में डाले बिना वो भोजन ग्रहण नहीं करते। जो भी आपने बनाया है वो अग्नि में तीन बार आहुति डाल करके फिर जो है वो भोजन ग्रहण करते हैं। तो ये संभव हो सके तो आप कर सकते हैं, वरना जो है तीन बार इस प्रकार से भोजन की थाली में तीन बार जल फेरें, भगवान के पास ले जा करके उनसे प्रार्थना करें कि भोग स्वीकार करें। इसके बाद दस पाँच मिनट बाद जो है आप फिर भोजन ग्रहण करें, ठीक है। दिन में एक और बात का ध्यान रखना है कि आपको चने की दाल और गुड़ गाय को ज़रूर ज़रूर खिलाना है, भूलना नहीं है, बहुत ज़्यादा प्रभावशाली है उपाय आपके लिए, ठीक है ना। तो अगर ज़्यादा टाइम है तो आप जो है आटा थोड़ा सा गूंद करके रोटी बना करके या फिर बिना आटा गूँथे भी अगर खिला दें तो ठीक है, टाइम है तो एक रोटी बना करके जो है गाय को पहला ग्रास खिला करके ही खाना चाहिए। अभी जानते हैं गुरुवार के व्रत में केले के पौधे की पूजा का विशेष महत्व होता है। केले के पौधे में भगवान विष्णु का भी वास होता है और बृहस्पति ग्रह भी मजबूत होता है। गुरुवार व्रत की पूजा के संबंध में एक महत्वपूर्ण जानकारी कि पूजा हमें सुबह सुबह ही करनी है, जितनी ज़्यादा जल्दी हो सके। सूर्योदय के एक घंटे बाद तक अगर आप पूजा कर लेते हैं तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आपने फिर इसके बाद थोड़ा सा लेट किया, दोपहर में की, तो फिर कम प्रभावशाली पूजा रहती है। देखिए मुहूर्तों का अपना ही महत्व होता है। जैसे कि ठंडी में अगर किसी को स्वेटर दें या फिर बहुत ज़्यादा प्यास लगी तब उसको पानी पिलाएं तो ज़्यादा खुश होता है। ठंडी में किसी को पानी प्याऊ लगवा लो तो उतना ज़्यादा जो है लोग प्रसन्न नहीं होते हैं। वही गर्मी में करा जाए तो ज़्यादा प्रसन्नता है। उसी तरह भगवान का जो प्रिय समय होता है उसमें पूजा करी जाए तो उनकी ज़्यादा प्रसन्नता, ज़्यादा प्रभावशाली पूजा होती है। तो सूर्योदय होने के एक घंटे बाद तक आपकी पूजा हो ही जानी चाहिए, यानी कि सूर्योदय होने से पहले ही आपको पूजा की तैयारियां लगानी है ताकि सूर्योदय होने के एक घंटे बाद तक जो है आपकी पूजा पूरी संपन्न हो जाए। सूर्योदय हो जाने के बाद एक घंटे का जो समय होता है यही सबसे ज़्यादा प्रभावशाली समय होता है पूजा के लिए, ठीक है।
अब बात कर लेते हैं मासिक धर्म में व्रत करना है या नहीं। तो देखिए, मासिक धर्म में भूखे रहना है, बाकी सारे नियम करने हैं, लेकिन केवल पूजा नहीं करनी है, ठीक है। और व्रत को गिनती में भी नहीं लेना है अगर आप पूजा नहीं करवा पा रहे हैं किसी और से, तो किसी और ने पूजा कर ली तो व्रत को गिनती में ले लेना है, लेकिन पूजा नहीं कर पा रहे हैं तो फिर नहीं लेना है। अगर आप मानसिक पूजन करते हैं तो फिर आप व्रत को गिनती में ले सकते हैं, लेकिन मानसिक पूजा कठिन होती है। मन में पूजा के समय अगर कोई और विचार चलने लगा तो ऐसा हो जाता है कि फिर हम पूजा से आधे में उठ के चले गए, इसलिए मन में पूजा करना थोड़ा सा कठिन होता है। कल्पना में जैसे कि आप पूरी पूजा करते हैं ना हाथों से, वैसे कल्पना में पूरी पूजा करनी है आँख मूंद के, तो वो आप कर सकते हैं, तो बिल्कुल पूरा फल मिलता है। इसके अलावा अगर मानसिक पूजा नहीं भी कर रहे हैं तो आप नाम जप अगर करते हैं, नाम जप होता है भगवान का प्यारा नाम लेना, जो भी आपके इष्ट हैं, चाहे राधा कृष्ण, सीताराम, लक्ष्मी नारायण, जो भी आपको प्रिय लगता हो नाम, भगवान विष्णु या फिर विष्णु जी के अवतारों का नाम आप ले सकते हैं, विष्णु जी का ही व्रत है, या फिर जय बृहस्पति देव, जय बृहस्पति देव, ऐसा आप नाम जप आपको करना है। ध्यान दीजिएगा, जिसमें ओम लगा है, नमः लगा है, ये मंत्र की गिनती में आते हैं। तो ओम और नमः जिनमें लगा है उनको आपको मुंह से नहीं बोलना है, केवल आप नाम बोल सकते हैं। मासिक धर्म में भी 10-15 मिनट बैठकर सुबह शाम जितना ज़्यादा घंटे दो घंटे टाइम मिले उतना आप मासिक धर्म में नाम जप करिए, आपका व्रत मजबूत होगा, सारी समस्याएं समाप्त होंगी। अब मैं आपको व्रत में उन नियमों के बारे में बता देती हूँ जो आपको कोई नहीं बताता है, और अगर आप ये गलतियाँ करते हैं तो आपका व्रत का फल जो है वो कटता जाता है। दस परसेंट, दस परसेंट, छोटी छोटी गलतियाँ हैं जो, क्योंकि साफ साफ ग्रंथों में लिखा होता है कि इन चीज़ों को करने से व्रत खंडित हो जाता है, ठीक है। बार बार पानी पीने से, तांबूल चबाने से, छल कपट चोरी निंदा, किसी की बुराई अगर हम कर देते हैं, हम ध्यान नहीं देते, किसी से फ़ोन पे बात कर रहे हैं तो किसी की चर्चा हो ही जाती है। तो इस दिन कम से कम फ़ोन पे बात करनी चाहिए ताकि ज़्यादा से ज़्यादा मतलब हम बच सकें, अपने व्रत को बचाना है। मेहनत पूरे दिन कर रहे हैं लेकिन थोड़ा थोड़ा सा ये गलतियाँ करने से फल हमारा जा रहा, बह रहा, हम ध्यान नहीं दे पा रहे हैं। सीधे लिखा है कि व्रत भंग होता है, किसी पे गुस्सा अगर हम क्रोध करते हैं व्रत भंग होता है, व्रत में आंसू नहीं गिराए जाते हैं। अश्लील चीज़ें देखने सुनने या फिर विचार करने से, क्योंकि पूरी तरह से ब्रह्मचर्य व्रत का पालन करने के लिए बताया गया है व्रत में। यहाँ तक कि जो है एक दिन पहले से जो है हमें आ, मतलब ब्रह्मचर्य निभाना चाहिए, बुधवार की रात्रि को ही जो है ब्रह्मचर्य निभाना चाहिए। अधिक मजबूत करना है व्रत तब, ठीक है। अगर नॉर्मल है कि हमेशा रह रहे हैं दो चार छः दस साल, तो फिर आप केवल गुरुवार को तो ज़रूर ही ब्रह्मचर्य निभाएं। इस दिन जो है शारीरिक संबंध पति से नहीं बनाए जाने चाहिए, ठीक है, किसी भी व्रत में, ठीक है। दूसरी चीज़ है कि दिन में सोना वर्जित होता है, ठीक है, रात्रि में सो सकते हैं लेकिन दिन में सोना वर्जित होता है। तो कोशिश करें, जैसा कि मैंने नाम जब बताया है, या फिर आप अच्छे अच्छे चैनल देखें, उस दिन जीमेल चेंज ही कर दें ताकि अश्लील वीडियो आपको ना दिखाए जाएं। और मेरो वृंदावन चैनल जिसमें आ, मतलब आज के भक्त जो होते हैं उनके साथ चमत्कार कर रहे हैं भगवान, आज कल के युग के मतलब लड्डू गोपाल की कौन कौन सी उनके साथ घटनाएँ होती रहती चमत्कार, वो बताते हैं, तो उनको देखने में बहुत आनंद आता है। वो आप मेरो वृंदावन चैनल में देख सकते हैं। भजन मार्ग देखिए, गुरुदेव के प्रवचन आते हैं, कोई समस्याएँ हैं जीवन में तो।
तो इनको देख करके आप जो है समय व्यतीत करिए और दिन में मत सोइए। ठीक, कोशिश करें दिन में नाम जप करें, हल्दी की माला बना लें, हल्दी की गांठ जो है सरौते से काट करके धागे से माला बना लें, उसमें जो है ब्रीम बृहस्पतये नमः, ओम ब्रीम बृहस्पतये नमः, ऐसा आप जप ज़रूर करें, ठीक है। या फिर ओम विष्णवे नमः, ओम विष्णवे नमः, एक आसन पर बैठ करके हल्दी की माला से आपको जप करना चाहिए। भगवान विष्णु का जाप आप तुलसी की माला से कर सकते हैं। व्रत को बहुत ज़्यादा शक्तिशाली बनाता है जप। जप करने के लिए ही बल्कि व्रत किया जाता है ताकि हम ज़्यादा से ज़्यादा भगवान का नाम ले सकें। इसमें ग्रंथों में लिखा होता है कि व्रत के देवी देवता को प्रसन्न करने के लिए उनका जप करना चाहिए। तो हल्दी की माला से जप आप ज़रूर करेंगे। इसी तरह से गुरुवार व्रत की पूरी एक अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई है, पूजा पाठ धर्म रिश्तों में सामंजस्य को लेकर के कई वीडियो देती रहती हूँ, तो एक बार चैनल पर ज़रूर आइएगा और वीडियो देखिएगा। इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। राधे राधे।